Hello guys, welcome back to our YouTube channel on trading news, जहाँ मिलती है आपको स्टॉक मार्केट की हर छोटी बड़ी अपडेट। तो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tejas Network लिमिटेड की। तो गाइस काफ़ी अच्छा स्टॉक है, काफ़ी ज़्यादा लोग इससे जुड़े हुए हैं, करीबन तैंतीस परसेंट जो है पब्लिक इंस्टीट्यूशन इससे जुड़ा है। तो सारी बातें करेंगे इस स्टॉक के बारे में, वीडियो से एंड तक जरूर बने रहें। छोटी सी रिक्वेस्ट है, फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन के साथ। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, आज जो स्टॉक की प्राइस है वो पाँच सौ सत्ताईस पे पहुँच गई है। सीधे नम, सीधे सीधे जो नंबर ऐड हुए हैं वो हुए हैं बत्तीस नंबर इसमें ऐड हुए हैं, जिससे छः परसेंट की पॉजिटिव ग्रोथ बनी है। वहीं गाइस आज इसमें वॉल्यूम कितना ट्रेड हुआ है, तो वॉल्यूम इसमें जो ट्रेड हुआ था आज के दिन वो हुआ है फोर्टी टू लैक्स का, जिसके बाद अब कम्युनिटी सेंटीमेंट्स जो हैं वो बिल्कुल ही चेंज हो गई है। एटी टू परसेंट आपको इस लेवल पे भी बाय करने की एडवाइस मिलती है, जिसके अलावा नाइन परसेंट आपको, अ, सेल आउट करके एग्जिट लेने की मिलती है, और जिसके बाद में रिमेनिंग नाइन परसेंट आपको अभी भी होल्ड करने की एडवाइस इसमें मिल रही है। और मेरे एड-, मेरे अकॉर्डिंग गाइस इस स्टॉक को अभी निकालना शायद बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि अभी आपको इसको होल्ड रखना चाहिए, इसमें काफ़ी अच्छी पॉजिटिविटी आना अभी बाकी है। स्टॉक की प्राइस की परफॉर्मेंस की बात करें तो वो भी जो है आठ परसेंट के साथ आपको पॉजिटिविटी में दिखाई देगी। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें, करीबन अट्ठावन परसेंट पे जो है प्रमोटर्स ने अपनी टॉप होल्डिंग कर रखी है, जिसके बाद में उनतीस परसेंट के समथिंग में आपको इससे पब्लिक इंस्टीट्यूशन जुड़ता हुआ दिखाई देगा। वहीं गाइस हम अगर बात करें कि इसमें कोई प्लेज शेयर होल्ड किए गए हैं नहीं किए गए प्रमोटर के द्वारा, तो वो आपको बिल्कुल जीरो दिखाई देंगे। और एक और प्लस पॉइंट ये है कि इसमें एफ आई आई और एफ पी आई ने जो है अपनी होल्डिंग्स को इंक्रीज़ किया है। जिसके बाद हम बात करते हैं इसकी मार्केट कैप की, कंपनी की seven point nine five three crore है, जिसमें फिफ्टी टू वीक हाई और लो आपको पाँच सौ सत्तर और तीन सौ इक्यावन पे दिखाई देगा। फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स की अगर हम बात करें तो गाइस फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स में आप देख सकते हैं जून क्वार्टर में कंपनी मुनाफे में नहीं आ पाई थी। अ, जून क्वार्टर जो है इसका काफ़ी डाउन रहा था, सारे क्राइटेरिया जो हैं वो रेड जोन में आके खड़े हुए थे। तो गाइस ये थी छोटी सी वीडियो Tejas Network से रिलेटेड। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ। Thanks for watching my video.